साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल EG Study Pharmacy, साथियों आज हम आपके बीच डिसकस करेंगे जामून खाने के फाइदे, साथियों जैसा कि आज कल सीजन चलना है, मार्कर में बहुत सा जामून है, बरसाइद का सीजन है, जुलाई, जून, जुलाई और मैं, जून, ये सभी जगा जो है इंडिया में जामून मिलता है, और ये बहुत ही अच्छा बेनिफिसरी होता है, सभी को लगबग पता है कि सुगर के रोग्यों के लिए अमरत फल है, और उसमें बहुत ही फाइदा करता है, इसके बारे में हम एक एक करके बेनिफिट भी बताएंगे, क्कivos अपरे जानेंगे जामुन है क्या, साती सातह कि जू है इसके सिवन टाइवटीज में कैसे करना है, इसके बारे में हम लिश्कस करेंगे, सातियों जैसा कि जामून बहुत कम प्यास लगती है, ये इसकीन का हाइड़्रेट रगता है, कहने का मतलब नमी बनाया रगता ह साथिकों डाइबोटीज के लिए बहुत ही फाइदे मंद है और जामुन जो है अलग-अलग भासा में अलग-अलग नाम से जानते हैं इसका कल्टिवेशन कलेक्शन मतलब पैदावार भारत नेपाल बंगलादेश पाकिस्तान इंडोनेसिया स्री लंका सभी जगा जो है लग स्वाद होता है saatiUNG का सैला होता है मीठा होता हुश सबसे जया मातरा में जो है और नेजर होता है मेंGU इक इक करोराा Kang्क करेंगे लिक लिए सबसे पहले हैं कि पॉषक तर्थ कॉन-कौन से पाया जाती है साथ यो जामुन उन में सबसे जयादा मातरा में कैल्सिո्एum और विटामिन A की बहुत अच्छी मातरा होती है, थाइमीन कहाने कामिन B1, रिवोफिलीविन, विटामिन B2, B6, नयसिनामाइट और असकालिक अचीट कहने का मितलब है, विटामिन C भी बहुत अच्छी मातरा में पाय जाता है, साती उसमें गुल्बोज और फ्रक्टोस बहुत अच्छी मातरा में पाए जाता है साथियों यह क्या है कि डाइबटीज के लिए तो अमरत है साथिसाथ खनीज की मात्रा इसमें बहुत जाड़ा होती है साथिसाथ इसकी तासीर इतनी धंडी होती है कि पूर्सों के लिए बहुत ही फाइदे मनने साथी हों तो ये तो इसके पोसक तक्तों के बारे में हो गया है बेनिफीट की अगर बात करेंगे तो ये डायप्टीज़ के रोगियों के लिए अम्रत है साथिसाथ ही कोलेस्टिराल को सरीर में कम करता है जिन पूर्सों के अंतर फैट, कोलेस्टराल और मोटापा बहुत ज़्यादा होता है, महिलाएं, डिलिवरी के बाद क्या होता है, मोटी हो जाती है, अगर निरंतर जामुन का फल खाएंगे, सीजन में है, तब तो आप आसानी से मार्केट से खा सकते हैं, अगर सीजन नहीं ह तो आप इसको मार्केट में जूस भी मिलता है, आप जामुन का जूस ले सकते हैं, एंटी ऑक्सिडेंट का काम करता है, साथी साथ गट, गट कहने का मतलब है, कि आप को दुरूस्त रखता है, डाइजिस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा कर देता है, और उससे क्या होता इसकीन के लिए बहुत अच्छा है, तो जामुन खाएंगे ठीक हो जाएंगे, जिन पुरूसों के अंदर या महिलाओं के अंदर ओल एज है, उससे अर्थराइटीज है, जोडों में दर्द है, तो जामुन खाने से बहुत आराम मिलता है, इंफेक्शन किसी तरह का सरीर मे करने का काम करता है, साथी साथ बच्चों को बड़ों को ब्रेन सार्प करने का भी काम करता है, साथी वो डाइजेस्टिव सिस्टम को तो बहुत अच्छा रखता है, साथी साथ टीथ कहने का मतले में दात है, क्योंकि इसमें फास्पोरस की मात्रा बहुत जादा होती है, मै करना चाहिए इसमें क्या होता है कि जैंबो लीन और जैंबो सीन नामक तो ऐसे अलकॉलाइट पाया जाते हैं जिससे क्या होता है कि सुगर के रूगियों के लिए अम्रत कहा गया है और सुगर शरीर में बढ़ता नहीं है क्योंकि यह डाजेस्टिव सिस्टम को इतना बढ़ साथियों सुगर रोगी इसको जो है पावडर फार्म में भी ले सकते हैं कि जामुन खाने के बाद उसके जो सीड्स है उनको रख लें और सुखा लें उसके पीस के एक चम्माश सुबे साम जो है अगर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा तो इसके पावडर फार्म में सेवन से लिए सखते हैं साFF कर सकतें रूट सी खेर बहुत से मेडिसन से जो जामुन से बनती है साथियों तो यह अज हमने उनके फाएदे के बारे में डिसकस किया है वीडियो कैसा लगा है के साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सकते हैं नमस्कार